नमस्कार, आज हम हाजिर हैं, अमारे साथ पंकर से पाठी जी हैं, यूंके साथ है कल एक काठ हुआ था, इस काठ को लेके हम आपकी वीच में हाजिर हैं, मेरा उस देश है कि आपको जालू पढ़ना है, आपके साथ ऐसी धखनाएं ना हो, अगर धखनाएं हो भी जाती हैं, मेरे साथ कल एक स्कैम हुआ, मेरे क्रेडिर कार्ड से 12,000 कौन से रुपए का अन और साइट ट्रांजिक्शन हो गया, जिसका डिटेल मैं आपको बताता हूँ, कैसे हुआ है, मेरा एक CST का ग्रूप है, जिसमें मैं करीब तीन सालों से जुड़ा हूँ, और ये मान कि कि एक APK आया, APK एक application type होता है, जिसे आप Play Store से डाउनलोड करते हैं, और उस APK पर मैंने क्लिक किया, application डाउनलोड किया, तो उसके बाद मेरे mobile का control किसी दूसरे के हाथ में चला गया, जैसे कि मेरा उसके पास WhatsApp चला गया, और Gmail चला गया, Facebook चला गया, Paytm, Phone पे सब कुछ चल दूसरे mobile पे जब अपना WhatsApp लागिन करते हैं, तो एक notification आता है, तो मैंने गलती ये किया, मैं आपको बताता हूँ कि मेरी गलती कहां रही है, और आप लोग कैसे बच पाएं, क्योंकि जो है, मेरा पैसा तो गया तो गया, लेकिन जो दर्सक हैं, जो लोग देख रहे हैं, जो बार transaction किया, तो जब मेरे पास bank का 12500 का OTP का SMS आया, तो मैंने bank को call किया, तो 2-3 मिनट लगा जो भी IVRS में transfer करने के लिए IVR में, तो customer के रिक्जिक्टी से बात हुई, तो तब तक वो एक transaction 12000 का कर चुका था, 12500 का, उसके बाद मैंने अपने credit card को block करवा दिया, मेरे credit card की limit ज उसने मेरे ही Amazon account से अपने address पर, एक computer 12500 का order किया, जब मैंने देखा उसको, तो मैंने उस order को cancel करवा दिया, और उस जो पैसा था, उसको भी मैंने block करा दिया, अब बात या आते है कि आप लोग इस, जो है, ट्रांजिक्टन, इस fraud से कैसे बचे हैं, तो सबसे पहला यह है कि आप किसी भी unknown link पर, और unknown APK जो होता है, या किसी का call आता है, किसी का message आता है, कई बार scanner आता है, कि आप इस पे scan करिये, तो आपके account में पैसे create होंगे, इस तरीके की जो fraudulent activity होती है, उसमें ना सामिल नहें, और किसी भी लालत में नहें, और अगर गलती से आपके साथ ऐसा हो भी जाता है, मानली जी आपने गलती से कोई APK डाउनलोड कर लिया, तो उसके बाद सबसे पहले, जैसे आपको पता जलता है, आप अपना mobile का SIM निकाल दें, mobile का SIM निकाल करें, उसके बाद आप अपना Gmail का और जो Facebook है, या अन जो भी आपके पास UPI है, जैसे भीम है, या है, उसका पासवर्ट तुरंट चेल करें, तो इसके थूँ आप इस जो है, इस कैम से बच सकते हैं, और कोशिस करें कि अन अर्थराइज अपनी केसन को डाउनलोड करने से या उप्योग करने से दूर है, यह हमारे गाओं के जो लोग है, यह जो लोग परहे लिखे कव है, तो भी फोन पे, गूगल पे उच करते हैं, और उन्हें तकनीकी जानखार इतना नहीं होती है, आपने कहा भी कि इसे साथ होते हैं, तो मुबाइल का जो सिम होता निकाल ले, तो उस सिम को कैसे निकाले, मुबाइल के पूरा एक्सेस किसी अन्न के हाथ में चला जाता है, त तो कई बार क्या होता है, कि इमेल आडी भी रिजिटर होती है, तो आपका इमेल आडी पे भी समस आएगा, मुबाइल पे भी मेसेज आएगा, जब आप सिम निकाल लेंगे उसमेश आना बंद हो जाएगा, और इमेल आडी का पासवर्ड इमेडियेटली आप चेंज कर लि पहले तो अपने बैंक में आप सुचित करिए, जितना जल्दी हो सके, उतना जल्दी आप बैंक को सुचित करिए, जिस बैंक का अकाउंट हो, कस्टमर के नंबर पर कॉल करके, आप अपना जो भी बैंक अकाउंट है, चाहे वो UPI है, चाहे वो ATM कार्ड, debit कार्ड है, उसको ब कोई भी कंप्लेन लिखा नहीं जाएगा. तो उसे देखने के बाद, विचार करने के बाद ही खोलिएगा, तो अथा आपके साथ भी प्राद हो सकता है, जो जाज़ाज होते हैं, कि बड़े दिमाज़दार होते हैं, और बड़े आखाई से आपके खातों में जमा धन उड़ा सकते हैं. आप जानते हैं कि जो गाउं के बाद होते हैं, गाउं के लोग होते हैं, एक-एक रुपे को बढ़ोर करके यह परेखाते ही तर्टा कहते हैं, कि जब वहाई दिमाज़दार होते हैं, लेकिन ये जपकने में जियर होती है, कि पहले ये सब को छुड़ा लेते हैं, तो ऐसे जो जानताज हैं उसे ताकि प्रूरी बनाके रहें और हर गूपियों को देखते रहें और अपरे शाववाने के स्काम करें मेरा ख़वर करने का उजिए यह था कि आपको परफार करना नहीं है आपको त्रिफ जागू करना है नमस्कार नमकार